Uttar Pradesh में भले ही चुनाव प्रचार ना हो रहा हो, लेकिन सियासी गलियारे में हलचल तेज है। हम लगातार तमाम पॉलिटिशियन से बात कर रहे हैं। ऐसे हमारे साथ दो खास पॉलिटिशियन हैं। हमारी बाईं तरफ हैं अब तक कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव Imran Masood साहब, विधायक रह चुके हैं और 2019 के लोकसभा चुनाव में सहारनपुर से उम्मीदवार थे कांग्रेस के और सबसे ज़्यादा वोट इनको मिले थे। भले चुनाव हार गए लेकिन सबसे ज़्यादा वोट कांग्रेस की तरफ से इनको मिले थे। हमारे दाहिने तरफ है मसूद अख्तर साहब, आप कांग्रेस के सिटिंग विधायक हैं सहारनपुर सीट से। अब ये दोनों लोग Akhilesh Yadav जी से मुलाकात किया है इन्होंने और कांग्रेस का दामन छोड़ दिया है और Samajwadi Party में शामिल हो गए हैं। उसकी तस्वीर भी Samajwadi Party ने जारी कर दी है। शुरुआत करते हैं मसूद साहब से। मसूद साहब, आपको कहा जाता है था, है नहीं था कहना चाहिए कि आप प्रियंका जी के और राहुल जी के काफ़ी करीबी लोगों में से थे, राष्ट्रीय सचिव, और हम खुद जानते हैं आपको इतने सालों से प्रियंका जी से बड़ी खासी नज़दीकी आपकी, आपसे चर्चा करके निर्णय भी होते रहे। क्या आप कांग्रेस आरोप आरोप लगा रही है कि कांग्रेस के बुरे, बुरे दिनों में आपने उनका साथ छोड़ दिया?
देखिए, मुझे प्रियंका जी और राहुल जी ने बहुत सम्मान दिया, मैं उनका बेहद एहसानमंद हूँ और उन्होंने मुझे बढ़ाने का भी बहुत काम किया। लेकिन Uttar Pradesh की राजनीतिक परिस्थिति ऐसी बन गई कि लड़ाई Uttar Pradesh में सीधी Samajwadi Party और भारतीय जनता पार्टी के बीच में सिमट गई है और इस परिस्थिति के अंदर निर्णय लेना आवश्यक था। मुझे कोई शिकायत कांग्रेस से नहीं है, कोई शिकायत प्रियंका जी से नहीं है, मैं उनका एहसानमंद हूँ, उन्होंने मुझे बहुत दिया। लेकिन Uttar Pradesh की इस लड़ाई के अंदर कांग्रेस कहीं नहीं।
मसूद साहब, अब आप जब Samajwadi Party में आ गए हैं, अखिलेश जी ने क्या कहा आपसे? आज मुलाकात हुई आपकी?
नहीं, अखिलेश जी ने नहीं कहा, हमने कहा कि साहब Uttar Pradesh के अंदर अब नौजवानों को और किसानों को अपनी सरकार चाहिए और जिस प्रकार का माहौल बना है वो आपके और जवान नेतृत्व में ही संभव है और हम आपके साथ अनकंडीशनल हैं।
सर, इमरान साहब, चूँकि जब से आप आए हैं Samajwadi Party में, BJP का पूरा IT cell, वो पुराना जो आपका एक बयान है बोटी बोटी वाले, उसको काफ़ी उस पर मुकदमा भी हुआ था आपको, उसको लेकर के काफ़ी वायरल कर रहे हैं। वो उनका कहना है कि Akhilesh Yadav ने ऐसे लोगों को ले लिया जो कम्युनल हैं, तमाम तरीके के आपके आरोप लगा रहे हैं, आप कैसे डिफेंड करेंगे अपने आप को?
देखिए, मैं सबसे पहली बात कहूँ कि मैं कम्युनल नहीं हूँ, मैं सेकुलर हूँ और गांधीवादी हूँ, गांधी के विचारों को मानने वाला हूँ। हमारे यहाँ की बोली इस प्रकार की है, उसके अंदर कुछ शब्दों का गलत मतलब समझ लिया था लोगों ने, वो मेरी भावनाएं नहीं थी। और मैं एक हज़ार बार राष्ट्रीय चैनलों पर भी वैसे भी सब जगह कह चुका हूँ कि साहब मेरा वो आशय नहीं था और ना मेरी वो मंशा थी, वो हमारे यहाँ की बोली थी, उसके अंदर निकल गए थे और बार बार माफ़ी मैं मांग चुका हूँ। भारतीय जनता पार्टी के लोग किस कदर जहर उगलते हैं, आज तक उन्होंने तो माफ़ी भी नहीं मांगी किसी चीज़ के लिए।
हम किसी चीज़ के लिए खेद भी प्रकट कर चुके हैं और आप एक बार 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 अगर आप उसी को उठाएंगे तो उठाते रहिए, चलाते रहिए, आपकी मर्जी है, मैं तो उसमें कुछ कर नहीं सकता हूँ। क्योंकि आपके पास नौजवान के रोज़गार की कोई योजना नहीं, आपके पास किसान के फसल के दाम बढ़ाने की कोई योजना नहीं, आपके पास व्यापारियों को किस तरह व्यापार देंगे कोई योजना नहीं, आप झूठी बात करते हो कि एक लाख करोड़ का निवेश लाएंगे, कोई निवेश नहीं है, बेरोजगारी की दर चरम सीमा पर है, नौजवान दर दर भटक रहा है, महिलाओं की सुरक्षा नहीं है, Uttar Pradesh में कानून व्यवस्था ठप हो गई। तो आपको इन सवालों से तमाम बचने के लिए बहुत आसान तरीके दिखाई देते हैं कि आप इधर उधर बात करने का काम करें।
जो लोग जो लोग Imran Masood साहब को नहीं जानते उनके बारे में बता दें कि ये विधायक रह चुके हैं इंडिपेंडेंट बेहट सीट से और पिछली बार बेहट सीट से विधानसभा हार गए थे। इनको हराया था नरेश सैनी,
नहीं, नरेश सैनी जीते थे हमारे।
नरेश सैनी जीते थे।
मैं, मैं बता रहा हूँ ना कि मेरी सीट से बेहट से जहाँ से मैं एमएलए था, मैंने नरेश भाई को इलेक्शन लड़ाया था और नरेश भाई उनतीस हज़ार वोट से जीत करके गए थे।
हाँ हाँ, कांग्रेस में थे, उन्होंने चुनाव लड़ाया था, उन्होंने लड़ाया था चुनाव और नरेश सैनी को जिताया था, जिता के लाए थे अपने।
तो मेरा कम्युनल मेरा कम्युनल एंगल मेरा कम्युनल एंगल है ही नहीं कभी भी।
और वैसे भी हम इनकी सहारनपुर सीट पर जाते हैं और काफ़ी वक्त से कवर करते रहे हैं। इन्होंने बयान भले ही दिया हो लेकिन इनको इनकी वहाँ पर क्रेडिबिलिटी और इनकी छवि उस नेता की है जो इनके दरवाजे खुले रहते हैं। राशिद मसूद साहब के भतीजे हैं जो कि बड़े स्टालवर्ट नेता रहे, कांग्रेस के मंत्री भी रहे और कई दफ़े सांसद रहे। मसूद साहब से आते हैं हमारे अख्तर साहब तक। अख्तर साहब, आप भी यही वजह थी कि कांग्रेस में आपको लग रहा था कि आप चुनाव नहीं जीत पाएंगे क्योंकि लड़ाई Samajwadi Party BJP के बीच है।
नहीं, जाहिर है जो आज राजनीतिक परिस्थितियां जो Uttar Pradesh में बनी हैं वो BJP की वजह से बनी है। BJP ने जो भी वादे किए जनता के सामने, वो चाहे किसानों के मुद्दे हों, व्यापारियों के हों या फिर कानून व्यवस्था के मुद्दे हों, वो तमाम मुद्दे पर वो सरकार विफल है। आज एक एक बार फिर से चुनाव आया है तो Uttar Pradesh की जनता विकल्प के तौर में विकल्प के तौर पर Samajwadi Party को देख रही है। पूरा Uttar Pradesh के हिंदू मुस्लिम भाई आज विकल्प के तौर पर सराह रहे हैं उनके कामों को। पूर्व की 12 से 17 वाली सरकार के कामों को माननीय Akhilesh Yadav जी के सराहने का काम किया जा रहा है और इसलिए आज बदलाव परिवर्तन का वक्त है, जनता बदलाव चाहती है और जाहिर है हमारी वैकल्पिक तौर पर हम लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जा सकते, हमारे वैचारिक तौर पर हम नहीं जा सकते, तो इसलिए हमने Samajwadi Party की।
चाहते हैं तो अख्तर साहब, कमिटमेंट ले लिया आपने अखिलेश जी से कि आपको टिकट देंगे वो?
नहीं, हमने कोई शर्त नहीं रखी है। ये पार्टी पर है, ये माननीय Akhilesh Yadav जी पर है कि वो हमें हमारा कहाँ इस्तेमाल करते हैं, क्या जिम्मेदारी देते हैं, वो उनके ऊपर है। हमने कोई कमिटमेंट नहीं किया।
आप कमिटमेंट आपने आप भी यही कहेंगे कि सवाल पूछूं आपसे?
<laughs> नहीं नहीं, देखिए, हम जब स्वेच्छा से हमने निर्णय लिया, हमें किसी ने अप्रोच भी नहीं किया, हमने निर्णय लिया कि हमको इस प्रदेश की परिस्थिति के अंदर हमें अपनी आहुति देनी चाहिए और Uttar Pradesh की जनता को निजात दिलानी चाहिए, तो फिर शर्त का कोई मायने नहीं रहता है।
शर्त का मायने रह जाता। मसूद साहब, हम तो आपको जानते हैं, आपकी इतने टीम अच्छी है वहाँ पर, लेकिन आपको वहाँ Samajwadi Party के लोगों का विरोध झेलना पड़ सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है पाँच साल आपने वहाँ रहे और लड़ाई लड़ी उनके लोगों ने, वो जाहिर से जाहिर सी बात टिकट चाह रहे होंगे, तो वो जो Samajwadi Party के लोगों का विरोध है उसको कैसे टैकल करेंगे आप?
मैं तो उनका समर्थन कर रहा हूँ, मैं विरोध की कहाँ बात, मैं तो उनके समर्थन में आया हूँ, मैं विरोध क्यों झेलूंगा? जब मैं आपको, मैं तो एक तरफा मोहब्बत निभा रहा हूँ, मैं तो निभाऊंगा मोहब्बत।
मोहब्बत निभाएंगे, टिकट तो मिलेगा मसूद साहब आपको मैं पता है, लेकिन थोड़ा जी आपको सोशल इंजीनियरिंग करनी पड़ेगी वहाँ
नहीं, मैं तो मोहब्बत निभाऊंगा ना, मुझे तो मोहब्बत करनी है।
पे। एक एक बड़े कांग्रेसी नेता आपके बारे में कह रहे थे कि Imran Masood साहब को बहुत कुछ, Imran Masood साहब को बहुत कुछ दिया कांग्रेस में और कांग्रेस का साथ देना चाहिए था उन्हें, और प्रियंका राहुल जी से उनके संबंध और सीधे एंट्री होने, होने वाली, आपका जाना खल रहा है लोगों को, तकलीफ हो रही है। कुछ लोगों के जाने से तकलीफ नहीं होती है, उनको लगता है निजात हो गया, आपके जाने से लग रहा है कि नहीं ये इस आदमी पर काफ़ी इन्वेस्ट किया था कांग्रेस ने और आपने धोखेबाजी कर दी।
देखिए, मैंने धोखेबाजी नहीं करी, मैंने बहुत दिन से प्रयास कर रहा था कि किसी भी तरह से ये पॉसिबल हो जाए, क्योंकि राहुल जी और प्रियंका जी ने मुझे अलायंस, राहुल जी और प्रियंका, हाँ, राहुल जी और प्रियंका जी ने मुझ पर बहुत, मुझे बहुत बढ़ने का मौका दिया, मुझ, मुझ, मुझे बहुत इज्जत देने का काम किया।
क्या पॉसिबल हो जाए अलायंस सपा और कांग्रेस का?
मैं उनका एहसानमंद हूँ, मैं एहसान फरामोश आदमी नहीं हूँ कि कहूँ कि साहब मुझे, मुझे ये शिकायत थी, मुझे ये शिकायत थी।
प्रियंका जी से बात की आपने, बताया उनको कि आप जा रहे हैं?
हाँ, मैंने, मैंने बताया था, मैंने कहा मैं मजबूर हूँ क्योंकि हालात इस वक्त ऐसे हैं कि हम लोग किसी भी सूरत में भारतीय जनता पार्टी के परोक्ष रूप से या प्रत्यक्ष रूप से सम, कहीं मदद ना कर दें।
तो खैर, इमरान साहब और मसूद अख्तर साहब अब Samajwadi Party में हैं। इमरान साहब, जो लोग पश्चिमी Uttar Pradesh को समझते हैं वो जानते हैं कि इनका आना Samajwadi Party के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। कितना फ़ायदेमंद है, टिकट मिलेगा ही मिलेगा इनको, बेहद सीट है, वहाँ से नरेश सैनी साहब चले गए हैं BJP में, तो इनका रास्ता साफ है। मसूद अख्तर साहब को ही मिलेगा, कमिटमेंट कर लिया, लेकिन अभी बताएंगे नहीं हमें। फिलहाल हम लोग लगातार Uttar Pradesh में हैं और सबसे बात करते रहेंगे, और ये बड़ा नुकसान कांग्रेस को हुआ है, फ़ायदा Samajwadi Party को देता दिख रहा है। सहयोगी बिलाल के साथ लखनऊ में Saurabh Shukla, NDTV India.